To my study fit channel. दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ जूडो से रिलेटेड, उसके रूल्स, उसके measurement से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके, जो आपकी एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं, उन्हीं क्वेश्चनों को लेकर आई हूँ। दोस्तों, वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, एक भी क्वेश्चन मिस मत कीजिएगा। जैसा कि आप जान रहे हैं कि कंपटीशन का दौर चल रहा है, लगातार वैकेंसियां आ रही हैं। केवीएस का फॉर्म आपने भरा है, जल्द ही उसका एग्जाम होने वाला है। एंड यूपीटीजीटी का आपने भरा ही है। एंड दोस्तों, मध्य प्रदेश या स्टेट का भी नोटिफिकेशन आ गया है, जिसका फॉर्म तीस जनवरी से भरा जाएगा। अप्रैल में उसका एग्जाम होगा, यानी कि आपको जोरों से तैयारी में लगे रहना है, तभी आपको कोई एक सीट किसी भी एग्जाम में मिल सकता है। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की तरफ। क्वेश्चन है कि जूडो का जन्मदाता किस देश को माना जाता है? तो जूडो का जन्मदाता देश है जापान। जैसा कि जापान में 1882 में डॉक्टर जिगारो कानो द्वारा इस खेल की शुरुआत किया गया। इस खेल को जापानी कुश्ती भी बोला जाता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जूडो का जन्मदाता देश किसे माना जाता है? तो जूडो के जन्मदाता देश को माना जाता है जापान को। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि जूडो का जन्मदाता किस व्यक्ति को माना जाता है? तो किस व्यक्ति को माना जाता है? डॉक्टर जिगारो कानो को माना जाता है। किसको माना जाता है? डॉक्टर जिगारो कानो को माना जाता है। और जूडो का पितामह भी इनको कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जूडो खेल की स्थापना कब हुई? तो जूडो खेल की स्थापना 1882 में डॉक्टर जिगारो कानो द्वारा किया गया। कब किया गया? 1882 में डॉक्टर जिगारो कानो द्वारा किया गया। नेक्स्ट है, जूडो किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो जूडो किस देश का राष्ट्रीय खेल है दोस्तों? तो जूडो जो है वह जापान का राष्ट्रीय खेल है। इसको जापानी कुश्ती भी बोला जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूडो की पुरुष स्पर्धा प्रथम बार ओलंपिक में कब शामिल हुई? तो पुरुष स्पर्धा ओलंपिक में प्रथम बार शामिल हुआ उन्नीस सौ चौसठ टोक्यो जापान में। कब शामिल हुआ? उन्नीस सौ चौसठ टोक्यो जापान में। जैसा कि दोस्तों, जो पहली बार पुरुष स्पर्धा जो है ओलंपिक में खेला उन्नीस सौ चौसठ टोक्यो जापान में, लेकिन लगातार यानी कि एक स्थायी रूप से शामिल हुआ उन्नीस सौ बहत्तर म्यूनिख पश्चिमी जर्मनी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूडो की महिला स्पर्धा को प्रथम बार ओलंपिक में आधिकारिक रूप से कब शामिल किया गया? तो इसको उन्नीस सौ बानवे बार्सिलोना स्पेन में शामिल किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेशनल जूडो फेडरेशन की स्थापना कब हुई? तो इंटरनेशनल जूडो फेडरेशन की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ, जिसका हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय है लुसाने, स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूडो फेडरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना कब हुई? तो जूडो फेडरेशन ऑफ इंडिया की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ। कब हुआ? उन्नीस सौ पैंसठ में हुआ, जिसका हेडक्वार्टर यानी मुख्यालय है नई दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूडो में कंपटीशन एरिया कम से कम कितने मीटर का होना चाहिए? एक क्वेश्चन दोस्तों यूपी टीजीटी 2009 में पूछा गया है कि जूडो में कंपटीशन एरिया कम से कम कितना होना चाहिए। तो कम से कम पूछा है तो चौदह गुणे चौदह मीटर होता है। कितना होता है? चौदह गुणे चौदह मीटर होता है कंपटीशन एरिया यानी प्रतियोगिता एरिया। अधिक से अधिक होता है दोस्तों सोलह गुणे सोलह। ये कम से कम पूछा है तो कितना हो जाएगा? चौदह गुणे चौदह। डायरेक्ट पूछेगा कि जूडो में कंपटीशन एरिया यानी प्रतियोगिता एरिया कितना होता है, तो भी आप कम से कम वाला ले, लोएस्ट वाला लेंगे, यानी सही जवाब हो जाएगा चौदह गुणे चौदह मीटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जूडो में कंपटीशन एरिया अधिक से अधिक कितने मीटर का होना चाहिए? तो जूडो में कंपटीशन एरिया अधिक से अधिक सोलह गुणे सोलह मीटर का होना चाहिए। कम से कम कितने मीटर का? चौदह गुणे चौदह मीटर का, और अधिक से अधिक सोलह गुणे सोलह मीटर का। अधिक से अधिक कितना होना चाहिए? सोलह गुणे सोलह मीटर का। इसमें आप कंफ्यूज मत होइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूडो में कॉन्टेस्ट एरिया कम से कम कितने मीटर का होना चाहिए? तो जूडो में कॉन्टेस्ट एरिया, जैसे कि दोस्तों जूडो के प्रतियोगिता के क्षेत्र को दो भागों में बांटा गया है, contest area and safety area. और कॉन्टेस्ट एरिया और सेफ्टी एरिया के बीच में जो रेड कलर का भाग है उसे डेंजर जोन बोला जाता है, जैसा कि चित्र में दिख रहा है। तो जूडो में कॉन्टेस्ट एरिया कम से कम कितने मीटर का होना चाहिए? तो कॉन्टेस्ट एरिया जो होता है आठ गुणे आठ मीटर का होता है। कितने मीटर का होता है? आठ गुणे आठ मीटर का होता है। नेक्स्ट है, जूडो में कॉन्टेस्ट एरिया अधिक से अधिक कितने मीटर का होना चाहिए? तो जैसा कि चित्र में दिख रहा है कॉन्टेस्ट एरिया वो अधिक से अधिक कितना होना चाहिए? तो अधिक से अधिक दस मीटर का होना चाहिए। यानी कि आपको ये ध्यान रखना है कि अगर प्रतियोगिता एरिया, कंपटीशन एरिया पूछेगा तो कम से कम चौदह गुणे चौदह, अधिक से अधिक सोलह गुणे सोलह मीटर। एंड जब कॉन्टेस्ट एरिया पूछेगा कम से कम तो आठ गुणे आठ मीटर, अधिक से अधिक दस गुणे दस मीटर। ठीक है। एंड कॉन्टेस्ट एरिया के किनारे किनारे आपका डेंजर जोन होता है, उसके बाद होता है सेफ्टी एरिया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूडो में सेफ्टी एरिया कितने मीटर का होता है? तो जो सेफ्टी एरिया होता है वह तीन मीटर का होता है, जैसा कि ग्रीन कलर में दिखाई दे रहा है। कितने मीटर का होता है? तीन मीटर का सेफ्टी एरिया होता है। नेक्स्ट है, जूडो मैट पर बने टैप की चौड़ाई कितनी होती है? तो जूडो मैट पर बने टैप की चौड़ाई जो होती है दस सेंटीमीटर होता है।
नेक्स्ट है, जूडो मैट पर लगे टैप की लंबाई कितनी होती है? तो 50 सेंटीमीटर होता है। कितना होता है? 50 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है, जूडो मैट पर लगे दोनों टैप कितनी दूरी पर होते हैं? तो जूडो मैट पर जो टैप लगा होता है वो दोनों कितने दूरी पर होते हैं? तो 4 मीटर की दूरी पर। कितने दूरी पर? 4 मीटर की दूरी पर होते हैं। जैसा कि दोस्तों प्रतियोगी खिलाड़ी जो होती है होते हैं जूडो में, उनके खड़े होने की एक दूसरे से दूरी भी आपका होता है 4 मीटर की, ये ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूडो प्लेटफॉर्म की ऊंचाई जमीन से कितने ऊपर होती है? तो जूडो प्लेटफॉर्म की ऊंचाई जमीन से 50 सेंटीमीटर होती है। कितनी होती है? 50 सेंटीमीटर। नेक्स्ट है, जूडो में पुरुषों के लिए कितना समय होता है? तो जूडो में पुरुषों के लिए 5 मिनट का समय होता है। कितना? 5 मिनट का समय होता है। नेक्स्ट है, जूडो में महिलाओं के लिए कितना समय होता है? तो जूडो में महिलाओं के लिए 4 मिनट का समय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहला अर्जुन पुरस्कार जूडो में किसे व कब मिला? तो पहला अर्जुन पुरस्कार जूडो में संदीप बया, बयाला को मिला उन्नीस सौ बानवे में। नेक्स्ट है, जूडो मैट पर कितने जज होते हैं? तो जूडो मैट पर एक जज होता है। कितने जज? एक जज। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जूडो में कितनी ज्यूरी होते हैं? जूडो में कितने ज्यूरी होते हैं? तो कितने होते हैं? एक ज्यूरी होता है। नेक्स्ट है, जूडो को सैफ खेलों में पहली बार कब शामिल किया गया? तो जूडो को सैफ खेलों में यानी साउथ अफ्रीकन गेम में उन्नीस सौ पंचानवे में शामिल किया गया।
नेक्स्ट है दोस्तों, कितने अवधि तक पकड़ होने पर इप्पोन दिया जाता है? जैसा कि दोस्तों जूडो के खेल में स्कोरिंग पॉइंट के लिए इप्पोन, कोका, वजारी, युको आदि शब्द का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें से सबसे ऊंचा स्कोरिंग पॉइंट होता है इप्पोन का 10 पॉइंट। तो इसमें क्या पूछा है कि कितने अवधि तक पकड़ होने पर उसे इप्पोन दिया जाता है? तो यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा 20 सेकेंड तक पकड़ होने पर इप्पोन दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने अवधि तक पकड़ होने पर वजारी दिया जाता है? तो 30 सेकंड पकड़ होने पर इप्पोन दिया जाता है और वजारी कितने सेकंड पकड़ होने पर दिया जाता है? तो 15 सेकंड पकड़ होने पर दिया जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, तीसरी सीधो यानी कि पेनाल्टी मिलने पर कौन सा स्कोर मिलता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा हंसू कुमाके। जैसा कि दोस्तों इसमें क्या नियम है कि यदि किसी खिलाड़ी को 3 पेनाल्टी मिलती है तो जू-, जूडो में पेनाल्टी को सीधो बोला जाता है। क्या बोला जाता है? सीधो। तो यदि किसी खिलाड़ी को 3 पेनाल्टी यानी सीधो मिलती है तो उसी समय उसको फाइट छोड़नी पड़ती है और फाइट छोड़ने को हंसे कुमाके बोला जाता है। तो उसके क्या बोला जाता है? हंसे कुमाके, यानी कि मतलब कि वो फाइट छोड़ देगा। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूडो का अर्थ क्या है? जूडो का अर्थ क्या है? तो इसका अर्थ होता है नम्र रास्ता। क्या अर्थ होता है? नम्र रास्ता। नेक्स्ट है दोस्तों, वजारी मिलने पर कौन सा इस-, दो वजारी मिलने पर कौन सा स्कोर मिलता है? अगर दो वजारी मिल जाता है तो उसे इप्पोन दिया जाता है। ठीक है, क्या दिया जाता है? इप्पोन दिया जाता है। अगर क्वेश्चन पूछेगा दोस्तों कि जूडो खेल में सबसे ऊंचा स्कोरिंग पॉइंट कौन होता है, तो इप्पोन होता है। और यह क्वेश्चन KVS TGT 2015 and UPTGT 2004 और UPTGT 1999 में पूछा गया है।
नेक्स्ट है दोस्तों, 2012 लंदन ओलंपिक में जूडो में भारत की किस महिला खिलाड़ी ने भाग लिया था? तो 2012 लंदन ओलंपिक में भारत की गरिमा चौधरी ने भाग लिया था। नेक्स्ट है, गरिमा चौधरी ने 2012 लंदन ओलंपिक में कितने भार वजन में भाग लिया था? तो कितने भार वजन में ये भाग ली थी गरिमा चौधरी 2012 लंदन ओलंपिक में? तो इन्होंने लिया था तिरसठ केजी भार वर्ग में। कितने में? तिरसठ केजी भार वर्ग में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एनआईएस यानी कि एनआईएस पटियाला कोर्स में जूडो कब शामिल किया गया? तो एनआईएस पटियाला कोर्स में जूडो को 1977 में शामिल किया गया। नेक्स्ट है दोस्तों, जूडो में निर्णायकों को क्या कहते हैं? तो जूडो में निर्णायकों को सुसीन बोला जाता है। क्या बोला जाता है? सुसीन बोला जाता है। कुछ और शब्दावलियां हैं दोस्तों, जैसे कि जूडो में जूडो के मैदान को सियाइजो बोला जाता है एंड जूडो के हाल को डोजो बोला जाता है एंड जूडो के पोशाक को जूडोगी बोला जाता है और जूडो शुरू करने को हाजिमे बोला जाता है। ठीक है, एंड इसमें जूडो के जो मैट मैट होता है उसको तमामी बोला जाता है। ठीक है, और जूडो खिलाड़ी को जूडोकाज बोलते हैं। एंड दोस्तों जूडो खेल के अंदर रेफरी खेल रोकने के लिए माते शब्द का प्रयोग करता है। नेक्स्ट है, चौथी सीदो यानी पेनाल्टी मिलने के पश्चात क्या होता है? जैसा कि अभी मैंने एक क्वेश्चन में बताया है कि तीन सीधो यानी कि पेनाल्टी मिलने पर उसको हंसे कुमा के दिया जाता है, यानी कि वो फाइट छोड़ देता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछा है कि यदि चौथा सीधो मिल जाएगा, तीन सीधो मिलने पर तो उसको फाइट छोड़ना पड़ता है, यानी उसको हंसे कुमा के बोलते हैं। अगर चौथा सीधो यानी पेनाल्टी मिला उसके पश्चात क्या होता है? तो चौथा सीधो यानी पेनाल्टी मिलने पर खेल समाप्त हो जाता है। खेल क्या हो जाता है? समाप्त हो जाता है। खेल समाप्त हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय जूडो महासंघ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है?
तो दोस्तों भारतीय जूडो महासंघ के वर्तमान अध्यक्ष मुकेश कुमार हैं। इसको दोस्तों देखना पड़ेगा कि अभी तक यही हैं कि बदल गए हैं, तो आप लोग सर्च कर लीजिएगा। इसके पहले तो मुकेश कुमार ही थे। नेक्स्ट है, जूडो पुरुष वर्ग में कितने भार वर्ग होते हैं? तो जूडो पुरुष वर्ग में सात भार वर्ग होते हैं। कितने होते हैं? सात भार वर्ग होते हैं। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे आपको दिखाया है पुरुष और महिला दोनों के भार वर्ग को। जैसे पुरुषों के लिए दिखाया है साठ के जी, छाछठ के जी, तिहत्तर के जी, इक्यासी के जी, नब्बे के जी एंड सौ सौ के जी, जैसा कि आप देख रहे हैं। एंड वहीं पे आपका पुरुषों के लिए, महिलाओं के लिए दिखाया है, महिलाओं के लिए दिखाया है अड़तालीस के जी, बावन के जी, संतावन के जी, तिरसठ के जी, सत्तर के जी, अठहत्तर के जी एंड अठहत्तर प्लस के जी, यानी दोनों के लिए भार वर्ग होते हैं सात सात। नेक्स्ट है, जूडो महिला वर्ग में कितने भार वर्ग होते हैं? तो दोस्तों महिला और पुरुष दोनों के लिए कितने भार होते हैं, वर्ग होते हैं? सात सात भार वर्ग होते हैं। नेक्स्ट है, भारत की पहली राष्ट्रीय जूडो प्रतियोगिता कब आयोजित की गई थी? तो दोस्तों भारत की पहली राष्ट्रीय प्रतियोगिता उन्नीस सौ छियासठ हैदराबाद में आयोजित किया गया था। ठीक है, भारत की पहली राष्ट्रीय जूडो प्रतियोगिता कब आयोजित किया गया था? उन्नीस सौ छियासठ हैदराबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जूडो का प्राचीन नाम क्या था? तो जूडो का प्राचीन नाम क्या है दोस्तों? जूडो का प्राचीन नाम है जुजुत्सु। क्या नाम है? जुजुत्सु। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे दोस्तों। इससे बाहर जूडो से रिलेटेड कोई क्वेश्चंस नहीं आ सकता, जो भी आएगा करंट में आ सकता है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी किया कीजिए दोस्तों। और डेली बेसिस पे मेरे चैनल पे बने रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, सेल्फ स्टडी करते रहिए और लगे रहिए, जिससे आपको सफलता जरूर मिले, यही मैं विश करूंगी सबके लिए। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।